नमस्कार दोस्तों, अभी लाइव मार्केट में मैं आपको एनालिसिस करने जा रहा हूं, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि WD Gann की ट्रेंड reversal डेट क्या होंगी, हमारा जो डेटा है किसके बेसिस पे हम जाने कि कहां पर अर्ली इंडिकेशन मिलेंगे जहां पे मार्केट का ट्रेंड चेंज हो सकता है, और इंट्राडे वैदिक साइकिल क्या होगी, और जो मोमेंटम जो हम चेज करते हैं अपनी एनालिसिस के बेसिस पे वो कौन से नंबर है, वो अभी मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। तो वन बाई वन पहले हम लोग आउटलुक बनाते हैं, समझते हैं क्या चल रहा है और क्या आगे हो सकता है। एक जब बेहतर अनुमान लगा पाएंगे तभी हम मार्केट में कुछ अच्छी तरह की trading कर सकते हैं। तो स्क्रीन पे अभी आपका nifty का Chart है, जिसमें हम लोग देख सकते हैं कि 26,200 के लेवल से एक अच्छी सेलिंग दिखाई देने को मिली 8-9% की 2000 पॉइंट के आसपास की, और एक स्विंग लो लगा था आपका US election and Fed rate event की वजह से पहले में ही। तो देखिए दोनों इवेंट आपके आउट हो चुके हैं। तो आपने समझना क्या है कि जो स्विंग लोज पहले लगे हुए थे वो ये थे और हाईज आपके यहाँ थे, और ये रेंज को मार्केट इसको तोड़ के बाहर जाने की कोशिश अभी तक भी नहीं कर रहा है। केवल और केवल एक ही दिन मार्केट ने स्विंग दिया तो इसको हम इनवैलिड मानेंगे और ये मान के चलेंगे कि जब तक मार्केट इस रेंज के बीच में रहेगा, जो कि ऑलरेडी है काफी समय से, तब तक एक नो ट्रेंड रेंज मार्केट में बन के रहेगी। तो हमारा इतना व्यू क्लियर हो गया कि भाई नो ट्रेंड रेंज है, तो जब इसके ऊपर में कंफर्मेशन से सस्टेन करेगा तो बाइंग करनी है, इसके नीचे में अपन लोग को सेलिंग करनी है। तो अब चलिए डेटा की साइड में मुड़ते हैं, जहां से हम निकालेंगे कि वहां से भी हम लोग एक इंडिकेशन उठा सकते हैं कि भाई ये जो सेलिंग चल रही है बैक टू बैक वो क्यों है, क्योंकि आप FIIs का डेटा देख सकते हैं कैश मार्केट का, आपको देखेगी बराबर एक महीने से ज़्यादा से ये लोग सेलिंग कर रहे हैं। November सेलिंग का कल का डेटा आपकी स्क्रीन पे है, और आप पीछे में जाकर के देखिए November 7 से लेकर के ये हर दिन एक रेड फिगर है, किसी भी दिन ये लोग ग्रीन बाइंग नहीं कर रहे हैं, केवल और केवल डोमेस्टिक वाले लोग बाय कर रहे हैं फिलहाल। So that is one of biggest reason कि मार्केट में सेल ऑन राइज है, या फिर मैं बोलूँ अपसाइड का मोमेंटम कहीं भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सेलिंग ही दिखाई दे रही है। तो आपको समझना क्या है, जब तक मार्केट में 2-4 दिन इनका 2000-5000 करोड़ समथिंग का एक बाइंग का डेटा ना दिखे, या फिर ये बहुत ही लाइटली मान लीजिए बहुत छोटा छोटा आपको इस तरीके का डेटा 2-4 दिन दिखने लग जाए, तो आप समझ जाइएगा कि that is one of early indication कि शायद मार्केट में फिलहाल कुछ एक दिन के उतार चढ़ाव अपसाइड के साइड में भी देखने को मिल सकते हैं। अभी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं आपका 27 सितंबर से इन्होंने सेलिंग स्टार्ट की थी और किसी भी दिन इन्होंने बाइंग नहीं की है। और अभी हमने पीछे में देखा कि जब मार्केट गिरना स्टार्ट हुआ था वही उसी डेट के आसपास से, तब से कभी भी मार्केट ऊपर साइड में सस्टेन नहीं किया है, एक अच्छी सेलिंग देखने को मिली है। अच्छी बात यह है कि फिलहाल ये कंसोलिडेशन है, बट हम यहाँ अनुमान नहीं लगा सकते कि मार्केट ऊपर ही जाना है नीचे ही जाना है, या तो डेटा थोड़ा सा हमको चेंज दिखे या फिर प्राइस में हमको दिखे। बेसिकली क्या है, प्राइस में पहले देखेगा, अब वो शाम को डेटा आएगा तो अगले दिन आप उसको समझ पाएंगे। तो पहले से प्रिकॉशनरी तौर पर हमारे यहाँ पर लेवल्स काम आते हैं कि भाई किस प्राइस पॉइंट के ऊपर में हमको बायर बनना है सेलर बनना है। डेटा वेटा बाद में आता रहेगा, प्राइस एक्शन की कैंडल बाद में बनती रहेंगी, बट कुछ तो जोन होने चाहिए जिसके आधार पे हम लोग अनुमान लगा पाए कि आपकी एनालिसिस आपकी राइट डायरेक्शन में होकर के आपको बेनिफिट दे सकती है। तो उसके सोल्यूशन के लिए आपने क्या करना है, इस महीने के स्टार्ट में और हर महीने के स्टार्ट में मैं monthlyanalysis शेयर करता हूं, जो कि इस बार भी मैंने की है। उस एनालिसिस के अंदर में बेसिकली अपसाइड के एंड डाउन साइड के नंबर्स रहते हैं, जिसके आधार पर आपको पता पड़ता है मार्केट में जो पोजिशनल बेसिस के बड़े लोग रहेंगे वो बाय ऑन डिप करेंगे या सेल ऑन राइज करेंगे। तो आप जाकर के लास्ट वीडियो देखिएगा, नंबर आपको ये मिल जाएंगे और टेलीग्राम के अंदर भी मैं शेयर करते रहता हूं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए उसके अंदर भी मैंने साफ साफ बताया हुआ है, जब तक November महीने में 24,490 के ऊपर मार्केट होल्ड करना स्टार्ट ना करे या 24,603 के ऊपर में क्लोजिंग देना स्टार्ट ना करे, तब तक मार्केट आपका सेल ऑन राइज रहेगा। आप पीछे में जाकर के देख सकते हैं चार्ट में कि हमें मार्केट बार बार सेल ऑन राइज ही देखने को मिला है, क्योंकि 600 के ऊपर में, 500 के ऊपर में आपकी क्लोजिंग सस्टेनेबिलिटी नहीं हो रही है, स्विंग जाते हैं, मार्केट नीचे आ जाता है। So that is one of reason के मार्केट में तब तक ही सेलिंग रहेगी जब तक मार्केट इसके ऊपर नहीं जाएगा। तो एक बहुत अच्छी बात हमको पता पड़ जाती है, इससे पहले जो कुछ भी होगा उस पर हमेशा डाउट करना है बाइंग पे, और इसके ऊपर जब मार्केट चला जाएगा तो उस पर डाउट नहीं करना है, हमको भी ट्रेंड अपसाइड के लिए एक इंटैक्ट हो जाएगा। ये जो analysis है वो मोर देन टू ईयर्स से मैं अपने यूट्यूब चैनल पर रेगुलरली दे रहा हूँ। रियल टेस्टेड है, बैक टेस्टेड है, फॉरवर्ड टेस्टिंग आप अपने आप से कर सकते हैं, जो कि मैं हमेशा हर महीने आपको डेटा शेयर करता हूँ और बहुत बेहतरीन तरीके से इससे आउटलुक जनरेट होता है। तो फिलहाल क्या है, आप इसके नीचे हैं तो मार्केट में बार बार पैनिकनेस है या फिर मैं बोलूँ थोड़ा सेलिंग है, और इसके ऊपर जब क्लोजिंग देगा तब फिर मार्केट अपसाइड का बात करना स्टार्ट कर देगा। अब हमने तीन चीज़ें देख ली, एक प्राइस एक्शन देख लिया, कैंडल देख लिया, आप डेटा देख लिया और एक ही थर्ड देख लिया। तो ये लेवल हमारे पास में एडवांस में डे वन पे ही पहले से ही होते हैं, तो डे वन से ही हमको पता होता है कहाँ पे मार्केट की बाइंग आएगी कहाँ नहीं आएगी। यही हमारी एक एज है मार्केट के अंदर। चलिए ये तो एक एज की बात हुई। अब जब आगे की भी थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, मैं आपके साथ में wd gann की ट्रेंड reversal डेट शेयर करता हूँ, वो अभी आने वाले दिनों के लिए आपकी स्क्रीन पे फिलहाल ये रही। इनको आप स्नैपशॉट लेके रख सकते हैं या फिर आने वाले दिनों में फिर से दिखाऊंगा या टेलीग्राम में पोस्ट कर दूंगा अगेन। अगर आप इस चैनल के रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता होगा इनका यूज़ कैसे करते हैं। और फर्दर हम एक analysis और यूज़ करते हैं आजकल, जो कि है इंट्राडे वैदिक साइकिल, जहां पर क्या होता है उस टाइम विंडो में, मतलब कि ड्यूरिंग दी डे भी किस तरह का बाइंग या सेलिंग का माहौल रह सकता है, वो हम फॉरकास्टिंग करने की कोशिश करते हैं, वो आपके एस्ट्रोलॉजी के कॉन्सेप्ट्स के आधार पर रहते हैं। तो फिलहाल ये है जो कमिंग मंडे का है वो लास्ट वीकेंड के अंदर में मैं आपको वीडियो में शेयर कर चुका हूँ। जो आने वाले हफ्ते के जो आपके timecycle रहेंगे वो आपके स्क्रीन पे ये है, आप स्नैपशॉट ले सकते हैं। और जो व्हाट्सएप ग्रुप रहेगा उसके अंदर में मैं ये कॉपी पेस्ट कर दूंगा, वहां से जाके भी क्रॉस चेक कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये इतनी analysis की बात हुई। अब एक मोस्ट इंपोर्टेंटली एक और, और नियरेस्ट फाइनेंस लेवल पे जाने के लिए मैं अभी आपके साथ में नंबर शेयर करूंगा, जिससे और थोड़ा एक्यूरेट तरीके से कहाँ पे और माइनर लेवल पे अर्ली इंडिकेशन आएगा, जिससे कि आप बाइंग या सेलिंग कर पाएंगे या, या प्रिकॉशनरी तौर पे अपने आप को बचा पाएंगे। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, बेसिकली कोई भी analysis हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होती है। जब आपका वो फेल होगा तो उस केस में आपको प्रोफेशनल तरीके से रिस्क मैनेजमेंट करनी है, रिस्क मैनेजमेंट करनी है, और जो आपकी प्लानिंग है कि लॉस के टाइम में आप उसको कैसे हैंडल करोगे वो डे वन से या फिर मैं बोलूँ कोई भी स्ट्रेटजी डालने के पहले आपको बहुत क्लियर होना चाहिए। ये मात्र एक स्टडी है जो कि सेवेंटी, एट्टी, नाइन्टी परसेंट तक सक्सेस रेट रखती है, ना कि हंड्रेड परसेंट। और दुनिया में कोई analysis ऐसी नहीं बनी है जो trading के एस्पेक्ट को लेकर के हंड्रेड परसेंट ट्रेंड प्रेडिक्शन कर सके। और जो लोग ये क्लेम करते हैं वो आपको डायरेक्टली मिसगाइड करते हैं, आप माने इस बात को या ना माने। जो प्रोफेशनल ट्रेडर होगा वो हमेशा क्या करेगा, अपना एक एक्यूरेसी का रेट उसका होता है और उससे रिलेटेड ही वो अपने सेटअप्स को डिजाइन करता है और कभी भी किसी भी सेटअप के अंदर में वो हो सकता है रिवर्स में ट्रेड चला जाए, तो उसको मैनेजमेंट करने के लिए या तो स्ट्रेट फॉरवर्ड लॉस लेगा या फिर एडजस्टमेंट करेगा, डिपेंडिंग ऑन कि उसकी स्किल्स क्या है या सेटअप क्या है। तो वही आपको करना है, ना कि लोगों के बहकावे में आना है कि इसी साइड में ही लो तो ही प्रॉफिट होगा, इसी साइड में ही लो तो ही लॉस होगा। आपको एक व्यू बना के चलना है और फेलियर के केस में लॉस छोटा लेना है और पासिंग के केस में प्रॉफिट बढ़ा लेना है। इसको trading बोलते हैं। एक्चुअली लोगों के साथ में जस्ट अपोजिट होता है, लॉस बढ़ा लेते हैं एंड प्रॉफिट छोटा-छोटा लेते हैं और नेट रिजल्ट चला जाता है लॉस। चलिए लास्ट वाले नंबर हम लोग देख लेते हैं। वो लास्ट नंबर आपकी स्क्रीन पे ये है। जब तक मार्केट इसके ऊपर में क्लोजिंग ना देना स्टार्ट करे तो अर्ली इंडिकेशन रहेगा, और जब आपकी इसके ऊपर में क्लोजिंग आने लगे तो आप समझ जाइएगा कि मार्केट में ये टारगेट के रूप में देखने को मिल सकते हैं। और उसी तरीके से सेम वे में जब इसके नीचे रहेगा तो छोटा सा आपका सेलिंग का इंडिकेशन रहेगा, और जब इसके नीचे में मार्केट आपका होल्ड करना स्टार्ट करते हो तो आप समझ जाइएगा कि फिर से मार्केट में एक अच्छी खासी सेलिंग देखने को मिल सकती है। मैं आपको एक बात यहाँ पर और बता दूं, जो लास्ट के 8-10 दिन के अंदर में स्विंग हाई और स्विंग लोज बन चुके हैं, बहुत 99% की संभावना है कि एक्सटेंडेड लोज या हाई फिर बनेंगे कम से कम 200-300 पॉइंट के। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इस महीने का एक्शन अभी पूरा नहीं हुआ है, इसमें अभी काफी कुछ स्टीम बाकी है। किस दिन होगा वो तो हम नहीं जान सकते, लेकिन होगा ये काफी 99% संभावना है मेरी analysis के आधार पे। अब आप किस तरीके से trading करेंगे वो आपके ऊपर है। व्यू मैंने जनरेट कर दिया, किधर बायर बनना है किधर सेलर बनना है वो बता दिया, ट्रेंड reversal डेट आपको बता दी, इंट्राडे वैदिक साइकिल बता दिया, अर्लीस्ट फाइनेस्ट लेवल पे मोमेंटम कहाँ आएगा वो मैंने आपको समझा दिया। फिर भी अगर आप लॉस करते हैं तो वहाँ प्रॉब्लम कहाँ पे आने वाली है कि आपको रिस्क समझ में नहीं आता है, आपको trading समझ में नहीं आती है, आप सिर्फ और सिर्फ ग्रीड एंड फियर इमोशंस के बेसिस पे trading करते हैं। अगर ऐसा है तो उसको थोड़ा सा इंप्रूव करिए। analysis मैं आपके साथ में शेयर करता हूँ। जब आप दोनों चीज़ों का थोड़ा सा मैनेजमेंट करेंगे कि अपना भाई रॉबस्ट प्लान भी बनाएं और हमारी analysis भी हमारे साइड में हो, तो जब आप दोनों को मर्ज कर देंगे तो जो एक्सप्लोसिव मूव होगा वो बेसिकली आपका प्रॉफिट होगा। जब तक आपका ये इम्बैलेंस रहेगा तब तक क्या है, बार-बार आपको बीच-बीच में झटके लगते रहेंगे लॉसेस के। ये बात आप थोड़ा ध्यान करके चलिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो कमेंट बॉक्स में हेल्पफुल वर्ड टाइप करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीकेंड पे। Bye bye.